राजीव-सोनिया के खूबसूरत रिश्तों की हर बात तस्वीरों के साथ जानिए। देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री और बदलाव की मिसाल राजीव गांधी को आज भी बड़े इज्जत के साथ याद किया जाता है। बदलते भारत की नींव रखने वाले राजीव गांधी का जन्म 20 अगस्त 1944 को हुआ था। वो हमारे बीच में नहीं है। उनकी पत्नी सोनिया गांधी देश के सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस की 19 साल अध्यक्ष रहीं। अब राजीव के बेटे राहुल ने पार्टी की कमान संभाल ली है। राजीव और सोनिया दोनों ही राजनीति से हमेशा दूर रहना चाहते थे, लेकिन तकदीर उन्हें राजनीति में खींच लाई। आइए जानते हैं राजीव-सोनिया की प्रेम कहानी। कैंब्रिज में हुई थी राजीव-सोनिया की मुलाकात। राजीव गांधी दून में स्कूलिंग के बाद कैंब्रिज में हायर एजुकेशन के लिए चले गए। वहां उनकी मुलाकात इटली की रहने वाली सोनिया मैनो से हुई, जो इंग्लिश लिटरेचर की पढ़ाई कर रही थीं। मुलाकातों का सिलसिला प्यार में बदला। दोनों ने मिलना जुलना शुरू कर दिया। धीरे धीरे ये मुलाकातें प्यार में तब्दील हो गईं और दोनों ने शादी का फैसला किया। साल उन्नीस सौ अड़सठ में दोनों ने दिल्ली में शादी कर ली। खास ये है कि शादी अमिताभ बच्चन के दिल्ली के घर गुलमोहर पार्क में हुई। अमिताभ के पिता हरिवंश राय बच्चन ने सोनिया गांधी का कन्यादान किया था।